हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, StudyIQ IAS Hindi में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं विरद एक बार आपके समक्ष हाजिर हुआ हूं। आज 31 अगस्त है और आज 31 अगस्त में मैं एक बहुत ही सीधी और बहुत ही सिंपल बात करना चाह रहा हूं। दोस्तों, अगर आप सब लोग UPSC 2025 की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आईएएस बनने का आपका एक सपना है और किसी भी प्रकार के आर्थिक संकट से अगर आप जूझ रहे हैं, इकोनॉमिक वे में अगर आप देखा जाए तो बहुत सारे लोगों को ये महसूस भी होता होगा, बहुत सारे लोगों को ये जानकारी भी होती होगी कि UPSC की प्रिपरेशन जब हम करते हैं और सफल हो जाते हैं तो उसके बाद ठीक है, हमारी लाइफ सेटल हो जाती है, हमारे पास में ओहदा आ जाता है, रुतबा आ जाता है और एक हैंडसम सैलरी तो आती है, बट ऑब्वियस सी बात है क्योंकि रिप्यूटेड ये एक जॉब है, गैजेटेड ऑफिसर की जॉब है। लेकिन उतना कुछ करने के लिए it's like kind of investment कि आपको बहुत सारे पैसे जो है वो लगाने पड़ते हैं पहले पढ़ाई में, और पढ़ाई में पैसे लगाने के भी बहुत अलग अलग स्टेप्स हैं। लाइक आप ये पैसा कोचिंग्स में देते हैं, यानी कि किसी न किसी इंस्टीट्यूट में आपको ये पैसा लगाना पड़ता है सो that कि आप उसके कोर्स में एनरोल हो सकें, और वो खर्चा भी अकेले अकेले आपके लिए लाखों तक का हो सकता है। इसके अलावा फिर आप बुक्स एंड एसेसरीज़ के लिए बहुत पैसा खर्चा करते हैं। कई बार आपको टोटल बुक्स खरीदने के लिए करीब करीब पंद्रह से बीस हज़ार रुपये तक खर्च करने पड़ते हैं, इंक्लूडिंग नोट्स एंड ऑल। फिर उसके बाद एसेसरीज़ तमाम प्रकार की आपको ज़रूरत पड़ती है, कभी मैप की ज़रूरत पड़ती है, कभी नोट्स बनाने के लिए कॉपीज़ की ज़रूरत पड़ती हैं, न जाने कितने बार आपको पेन, हाइलाइटर्स और दुनिया भर की चीज़ें खरीदनी पड़ती है। छोटी छोटी चीज़ें हैं जिनको आप कभी अपने खर्चे में जोड़ते भी नहीं हैं, बट ये एक बड़ा अमाउंट आपके लिए तैयार होता है। इसके अलावा अगर आप अपने शहर से बाहर जाकर के तैयारी कर रहे हैं तो निस्संदेह आपको जो है एक बहुत बड़ा अमाउंट इन्वेस्ट करना पड़ता है। यदि अगर आप वहाँ पर एकोमोडेशन की बात करते हैं, रहने की बात करते हैं, खाने पीने की बात करते हैं, तो बहुत सारा पैसा आपको उसमें खर्चा करना पड़ता है। और एक बड़ा हिडन कॉस्ट होता है जो आपको आप जो आप जो आप नहीं नोट करते हैं अपने बजट में। जैसे मैंने आपको एसेसरीज़ के लिए बताया कि कई बार आप वो हिडन कॉस्ट अपने बजट में इंक्लूड नहीं करते हैं, वो आपके लिए बाद में जेब पर हावी हो जाती है, हैवी हो जाती है। वैसे ही एक हिडन कॉस्ट पड़ता है जब आप किसी शहर में जाते हैं तो वहाँ से कई बार आपको अपने घर वापस जाना पड़ता है, तो वो आने जाने का खर्चा आप उसमें जोड़ते नहीं हैं। जहाँ आप रह रहे होते हैं शहर में, वहाँ से अपनी कोचिंग तक आने जाने का खर्चा कई बार आप नहीं जोड़ पाते हैं। हालांकि इसको ध्यान में रखते हुए कई बार आप जो कोचिंग इंस्टीट्यूट्स होते हैं उनके इंस्टीट्यूट्स के आसपास ही कहीं पर अपना एकोमोडेशन ढूंढने का प्रयास करते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें हैं। और जो सबसे बड़ी चीज़ है, एक और हिडन चीज़ है, वो है टाइम। इस सब चीज़ों को करने में टाइम बहुत ज़्यादा कंज्यूम होता है। और आप अगर आप देखेंगे UPSC की प्रिपरेशन में the most precious thing is time not the wealth. ये चीज़ अगर आप कैलकुलेट करते हैं और UPSC की प्रिपरेशन को लेकर के आगे चलने का प्रयास करते हैं तो मोटे मोटे तौर पर एक डेढ़ साल के अंतर्गत अगर आप देखेंगे तो आप डेढ़ लाख या उससे अधिक का पैसा खर्चा कर चुके होंगे।
बहुत ज़्यादा पैसा आप खर्चा इसमें निस्संदेह कर चुके होंगे। वहीं StudyIQ IAS आपके लिए इन सब बर्डन्स को कम करने के लिए, आपके आर्थिक बोझ को कम करने के लिए प्रतिबद्धता से लगातार जुड़ा हुआ है और सबसे पहले टारगेटेड कि अफोर्डेबल प्राइस में हम आपको ये सारी सुविधाएं प्रदान करेंगे। वहां से इसकी जर्नी शुरू होती है UPSC के लिए और आज इस जर्नी को इतने आगे तक बढ़ा दिया है StudyIQ IAS ने और StudyIQ IAS Hindi के प्लेटफॉर्म ने कि अगर आज कोई चाहे तो इन आर्थिक संकटों से चुटकियों में छुटकारा पा सकता है और अपने UPSC की जर्नी को सुहावना बना सकता है। पर ऐसे चीज़ों को प्राप्त करने का, ऐसे अवसरों को प्राप्त करने का आज 31 अगस्त आखिरी दिन है। इसके बाद शायद ये मौका आपको दोबारा ना मिले। इसलिए मैं आपसे कहता हूं कि अगर आप UPSC 2025 को टारगेट कर चुके हैं तो दोस्तों बिना समय गंवाए हुए, बिना एक भी पल गंवाए हुए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, उस लिंक से जुड़ना चाहिए और लिंक से जुड़ करके आपको प्रतिज्ञा प्लस बैच में इनरोल हो जाना चाहिए। देखिए, इससे पहले दो बैचेस हम लोगों ने और लॉन्च किए थे, मैं उसके बारे में भी छोटी सी जानकारी आपको दे देता हूं। एक तो हम लोगों ने प्रतिज्ञा प्रतिज्ञा बैच ज्वाइन आपके लिए लॉन्च की लॉन्च किया था, जिसमें सबसे पहले आपको आर्थिक संकट से उबारने का बात किया था। वैसे भी हमारे जो S I P S I P two I के जो बैचेस हुआ करते हैं, वैसे भी जो हमारे पी टू आई के बैचेस थे वो हाईली अफोर्डेबल हुआ करते थे। अगर आप ऑनलाइन की बात करते हो तो मोटे मोटे तौर पर डेढ़ से दो साल की वैलिडिटी के आसपास के कोर्सेज हम आपको बड़ी आसानी से तकरीबन 28 से तीस हज़ार के बीच में विद ऑल द फैसिलिटीज़ कि आपको एक बार कोर्स ज्वाइन हो जाता है तो आपको कुछ भी चीज़ के लिए अलग से भटकना ना पड़े, हम आपको प्रोवाइड कराते थे। लेकिन इसको रिड्यूस करके प्रतिज्ञा प्लस बैच में 25K के आसपास लाया गया, जिससे कि आपकी जो फीस स्ट्रक्चर है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा आपके ऊपर बर्डन ना बने। उसमें भी एक अतिरिक्त सुविधा ये प्रदान करी गई कि आप प्रीलिम्स क्वालिफाई कीजिए, प्रीलिम्स क्वालिफाई कीजिए और आपकी जो फी है ये रिफंड हो जाएगी। यानी कि आपको ये पैसे सिर्फ फ्री तक के लिए ही पे करने हैं, उसके बाद आपको ये फी रिफंड हो जाएगी अगर आप प्रीलिम्स क्वालिफाई कर देते हैं तो। UPSC में कदम रखने वाला हर एक बंदे का ये टारगेट नहीं होता है कि उसको केवल प्रीलिम्स क्वालिफाई करना है, उसका तो टारगेट होता है कि हम UPSC क्वालिफाई करें। तो डेफिनेटली प्री क्वालिफाई करना तो एक बहुत प्राथमिक स्टेज है। उस लेवल पे भी अगर हम आपको फी रिफंड कर दे रहे हैं तो आगे के फेजेस का क्या होगा? आगे के फेजेस यानी कि मेंस की प्रिपरेशन और इसके अलावा इंटरव्यू की प्रिपरेशन, ये सब हम आपको फ्री में कराने वाले हैं, यानी इसके लिए तो आपको कोई फी देना भी नहीं है। तो आप सोचिए कि आपका जो P2I है वो बैच बिल्कुल फ्री हो गया, न सिर्फ प्रीलिम्स के लिए बल्कि मेंस और इंटरव्यू के लिए। बहुत सारे स्टूडेंट्स ने कहा कि सर हमारे पास में ये देने का भी पैसा नहीं है, आप इसको ही प्रीलिम्स को ही फ्री में क्यों नहीं कर सकते? तो देखिए, आपको ये मालूम है कि UPSC एस्पिरेंट लाखों की तादाद में बैठते हैं अपने इस प्रोग्राम में, अपने इस UPSC के एग्जाम में। तो क्या इतनी सारी फैसिलिटीज़ को फ्री ऑफ कॉस्ट, मतलब इसको एक इसको एक ओपन माइंडेड होकर के थोड़ा सा सोचने का प्रयास कीजिए। क्या लिटरली ये पॉसिबल है? हाँ, ये जरूर पॉसिबल है कि अगर किसी के अंदर उपयोगिता है, उपयुक्तता है, किसी के अंदर गट्स हैं, तो हम उसकी सहायता जरूर करें। और अगर किसी के अंदर गट्स नहीं हैं तो वो उसको डेवलप कर सके कि हम उसकी सहायता करने के लिए आगे आएं। इन दो उद्देश्यों से ही प्रीलिम्स को एक, एक बैरियर के तौर पर रखा गया कि आप ये क्वालिफाई कीजिए, उसके बाद देखिए हम आपका क्या साथ देते हैं। तो कुछ तो आपको भी शो करना पड़ेगा, कुछ तो आपको भी। अगर बैच की फी लिटरली अगर मैं टेन थाउजेंड भी कर दूं, दस हजार भी कर दूं, there are lots of people कि उनके लिए भी एक बहुत बड़ा अमाउंट होगा और वे शायद इसको भी अफोर्ड ना कर पाएं। बट यही चीज कही जाती है कि इकोनॉमी जो है समथिंग कि उसे मैनेज करना पड़ता है। It is all about to manage. किसी के पास में ये चीजें होती नहीं है, सब मैनेज करते हैं। आपको उद्देश्य रखना होता है और उस उद्देश्य के अकॉर्डिंग काम करना होता है। तो वैसी ही चीजें यहाँ पर भी हैं। हम लोग भी अपने इंस्टीट्यूट में जब कभी पढ़ने जाते थे तो क्या हम लोग के पास इतने पैसे होते थे? नहीं, व्यवस्था करनी पड़ती थी। परंतु उसका पूरा एक एक पाई जो हम लोग इकट्ठा करते थे, देते थे, उसको पूरा तरीके से उसका सदुपयोग लाने का प्रयास किया जाता था। तो उसी प्रयास को यहाँ पर सार्थक किया जा रहा है प्रतिज्ञा बैच से। तो प्रतिज्ञा जो फर्स्ट राउंड में हम लोग लाए थे उसमें ये सुविधाएं हमने आपको दी थी। इसके अलावा एक साल की एक्सटेंडेड वैलिडिटी भी आपको इसमें दी गई थी, एक साल की अतिरिक्त वैधता, अतिरिक्त वैधता ये भी आपको प्रदान की गई थी, जिससे कि अनफॉर्चुनेटली अगर आपको जो मेंस की तैयारी हो रही है, अगर अनफॉर्चुनेटली आपसे मेंस नहीं क्वालिफाई हो पा रहा है तो नेक्स्ट ईयर फिर से प्रीलिम्स की तैयारी के लिए आपको फिर से ये पैसे ना देने पड़े, यही नहीं कहीं ना देने पड़े। इसलिए हमने एक साल की अतिरिक्त वैधता भी आपको दी थी। इसको और ज्यादा इंप्रोवाइज्ड किया गया और आपके सामने नया बैच हम लेकर के आए जिसका नाम हमने रखा प्रतिज्ञा 2.0। प्रतिज्ञा 2.0 में ये सारी फैसिलिटीज यानी कि fee refund plus one year extended validity जो है, ये दोनों चीजें इसमें रही, लेकिन एक और चीज इसमें इंक्लूड करी गई, that was selection box. Selection box भी हमने इसमें प्रदान किया, जिसमें आपको सेट ऑफ 18 बुक्स दी गई, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट रहेंगी। मतलब सिलेक्शन बॉक्स ही पूरा फ्री था, जबकि सिलेक्शन बॉक्स की आज की डेट में अगर आप परचेज करोगे तो 499 का आपको मिलेगा, 4999 का आप अलग से भी चाहें तो परचेज कर सकते हैं, बट इसका मीनिंग नहीं है। अगर आप प्रतिज्ञा 2.0 में सिलेक्टेड हो तो आपको फ्री में मिल रहा था। इसमें 18 किताबों के सेट हैं जिसमें आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर न सिर्फ जीएस के बल्कि सीसैट के भी मिल रहे हैं। इसके अलावा आपको एक पूरा का पूरा फॉर्मेट दिया जा रहा है जिसपे आपको मेंस आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करनी है, वो फॉर्मेट आपको दिया जा रहा है पूरा बंडल। इसके अलावा नोट्स बनाने के लिए आपको नोट्स नोटबुक दी जा रही है, हाईलाइटर्स, पेन, मैप वगैरह जो है सब कुछ इसमें आपको प्रदान किया जा रहा है, टेबल कैलेंडर वगैरह दी जा रही है। All those accessories which are highly required for the preparation which should be on your table, वो सब आपको इस सिलेक्शन बॉक्स में दिया जा रहा है, including the set of 18 books. ठीक है, ये आपको प्रतिज्ञा 2.0 में दिया गया। इसके बाद अगर आप देखोगे, इसके बाद अगर आप देखोगे तो आपको और सुविधा देने के लिए ही अब हम लोगों ने आपके लिए प्रतिज्ञा, प्रतिज्ञा प्लस बैच जो है वो लॉन्च किया है। प्रतिज्ञा प्लस में आप देखोगे कि प्रतिज्ञा बैच जो है, प्रतिज्ञा जो पहला वाला बैच था ये वाला, और ये जो दूसरा वाला बैच था प्रतिज्ञा 2.0, प्रतिज्ञा 2.0 ये इंक्लूड है। देन एक्स्ट्रा क्या चीज इंक्लूड है, ये दोनों चीजें तो हैं ही इसमें। एक्स्ट्रा है कि आप इसमें 37 वीकली टेस्ट, वीकली टेस्ट देखेंगे, और ये जो 37 वीकली टेस्ट है इसमें जो फर्स्ट प्राइज लाएगा, फर्स्ट प्राइज उसको मिलेंगे 11,000 रुपीज, 11,000 रुपीज। आप सोचिए ग्यारह हजार रुपए अतिरिक्त, यानी कि आपकी इन दोनों सुविधाओं में जो चीजें दी गई थी कि हम आपका फी रिफंड करेंगे प्रीलिम्स का, वो तो रहेगा ही रहेगा। इसमें हम आपको सैंतीस वीकली टेस्ट देंगे जिसमें इलेवन थाउजेंड रुपीज पर वीक आप जीत सकते हैं। ठीक है, आप पहले वीक टेस्ट में हो सकता है फर्स्ट रैंक ना लाएं, दूसरे में ला लाएं, तीसरे में लाएं, क्या थर्टी सेवन टाइम भी आप फर्स्ट रैंक नहीं ला पाएंगे? वो भी ये वीकली टेस्ट है। इसका सिलेबस आपको हम देंगे पहले से ही, एक हफ्ते पहले, कि ये हम पूछने वाले हैं, यानी आपको पता हो कि क्वेश्चंस कहां से आने वाले हैं। वीकली टेस्ट है और इसमें केवल इसी बैच के ही स्टूडेंट आपके कॉम्पिटिटर्स हैं, ऑल ओवर इंडिया के स्टूडेंट कॉम्पिटिटर्स नहीं, ऑल ओवर UPSC के जो एस्पिरेंट हैं वो आपके कॉम्पिटिटर्स नहीं है। तो एक सीमित क्षेत्र में होने वाले कंपटीशन को भी अगर आप बीट नहीं कर सकते तो क्या आपको लगता है कि UPSC की तैयारी इतनी सरल है? तो उस चीज को मोटिवेट करने के लिए कि एटलीस्ट आप इनको, इनमें तो पार्टिसिपेट करें और कम से कम दो से तीन बार आप टॉप रैंक लाएं। मोटिवेट करेंगे हम इसके लिए, सिलेबस प्रदान करेंगे, पढ़ाया जाएगा क्लास में, उसी से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, उनके इर्द गिर्द पूछे जाएंगे। तो आप इसको अगर मान के चलिए कि दो बार भी अगर, टू टाइम्स भी अगर आप यहां पर टेस्ट में फर्स्ट रैंक ले आए तो ट्वेंटी टू थाउजेंड यहीं पर आपके पूरे हो गए। फिर आपने आपके अंदर एक आदत भी डेवलप होगी प्रीलिम्स क्वालिफाई करने की। हिंदी मीडियम का बच्चा टॉप रैंक इसीलिए नहीं ला रहा है क्योंकि वो प्रीलिम्स नहीं क्वालिफाई कर पा रहा है। आप प्रीलिम्स क्वालिफाई कर सकते हैं, उसकी आदत यहां पर विकसित होगी। हर हफ्ते टेस्ट में आप जरूर पार्टिसिपेट करेंगे क्योंकि आपके पास में एक अवसर है इलेवन थाउजेंड रुपीज, जबकि लोगों के पास टेन थाउजेंड रुपीज तक नहीं होते हैं इस बैच को परचेज करने के लिए। वहां प्रतिज्ञा के तहत इंस्टीट्यूट आपको इलेवन थाउजेंड रुपीज अलग से दे रहा है, बस ये आपको फर्स्ट रैंक लानी है यहाँ पर। हाल ही मोटिवेशन का पॉइंट है। इतनी सुविधा के बाद भी अगर आप UPSC की तैयारी नहीं कर सकते तो फिर थोड़ा सा रीथिंकिंग करने की आवश्यकता होगी। और अगर आपने एक बार मोटिव बना लिया है कि नहीं हमें UPSC क्लियर करना है, तो ये सारी चीजें आपको और ज्यादा अच्छी तरीके से आ, कह सकता हूं कि सशक्त करेंगी, एम्पावर्ड करेंगी, मोटिवेट करेंगी। और बाकी StudyIQ की टीम आपके साथ है ही, मैं आपके साथ हुई, हमारी पूरी टीम आपके साथ है, मेंटोर्स आपके साथ हैं, टीचर्स आपके साथ हैं, सब है। सो, बिल्कुल देर मत कीजिए, इससे जुड़िए। अच्छा, दूसरी बात यह है कि आप सुनिए कि इसकी फीस जो है वो इन सब की तुलना में और ज्यादा कम भी है, फी भी कम है, फी भी बहुत ज्यादा कम है। और रही बात बाकी फैसिलिटीज की कि क्या हम इसमें क्लासेस देंगे, थाउजेंड प्लस आवर्स की तो आपको केवल प्लस आवर्स की तो केवल आपको जीएस की क्लासेस मिलेंगी। डेली बेसिस पे सीसैट की आपको लाइव क्लास मिलेगी। डेली बेसिस पे करंट अफेयर्स प्रोग्राम है, सीएपी करंट अफेयर्स प्रोग्राम, इसकी लाइव क्लासेस मिलेंगी, ये अलग से हैं इनके अलावा, ठीक है। और आपको daily answer writing, daily answer writing programme आपको दिया जाएगा। डेली एक प्रश्न दिया जाएगा, उसका उत्तर आप लिख करके भेजेंगे, एवेल्युएशन टीम उसको एवेल्युएट एवेल्युएट करके आपको वापस करेगी। उसमें जो कमियां होंगी, जो अच्छाइयां होंगी, वो दोनों चीजें बताई जाएंगी, आप उसकी दिशा में और आगे मेहनत कर सकते हैं। रेगुलर बेसिस पे आपको जो है वो क्लास नोट्स मिलेंगे, क्लास नोट्स आपको मिलेंगे, ठीक है। आप अपने नोट्स खुद बनाइए, लेकिन अगर कैसे बनाए जाते हैं इसकी सहायता चाहिए तो इन क्लास नोट्स से बना सकते हैं। अगर आप वर्किंग पर्सन पर्सन हैं तो आपके पास नोट्स बनाने के टाइम नहीं होते हैं, then it is very useful to you. Board का जो एनोटेशन है, बोर्ड वर्क जो है, ये board work as it is आपको पीडीएफ में कन्वर्ट करके दे दिया जाता है, इससे कि आप वीडियो जब रिवाइज करें तो आप सही तरीके से देख सकें क्या क्या पढ़ाया गया था। इसके अलावा आपको मिलता है क्रक्स, ये शॉर्ट नोट्स होते हैं एक तरीके से, at the time of revision आपके लिए बहुत काम आने वाले होते हैं। सेट ऑफ 18 बुक्स इसमें है ही, जो वीडियो में पढ़ाया जाए उसको बुक्स में पढ़िए और बढ़िया तरीके से चीजों को तैयार कीजिए, उसके बाद नोट्स तैयार कीजिए, उसके बाद रिवीजन कीजिए। वीकली टेस्ट आपको यहां पर दिए ही जा रहे हैं, वीकली टेस्ट, क्वार्टरली टेस्ट होंगे, यानी कि हर त्रैमासिक भी इम्तिहान होंगे आपके कि आप कहीं कुछ भूल तो नहीं रहे। प्रीलिम्स जब आपका पास में आएगा, प्रीलिम्स जब आपका पास में आएगा तो उसकी तैयारी के लिए अलग से SIP success in prelims programme रहेगा अलग से। ये जो बैच चल रहा है तो रहेगा ही थाउजेंड आवर्स का, इसमें फिर आपको लाइव क्लासेस रिवीजन बेसिस पे दी जाएंगे। क्रैश कोर्स है ये, जिससे कि जो कुछ भी आपसे छूट रहा है वो भी ना छूटे बिफोर प्रीलिम्स। इसमें आपको टेस्ट सीरीज भी निःशुल्क दी जाएगी। टेस्ट सीरीज यहां पर कंप्लीट टेस्ट सीरीज की बात हो रही है, वीकली टेस्ट की बात नहीं, कंप्लीट टेस्ट सीरीज आपको मिलेगी, टॉपिक बेस्ड टेस्ट सीरीज आपको मिलेंगी। इसके बाद जब आप प्रीलिम्स क्वालिफाई कर जाते हैं तो आपको फी रिफंड कर दी जाएगी, एक साल की एक्सटेंडेड वैलिडिटी दी जाएगी, वो तो प्रतिज्ञा का फैसिलिटी है ही। साथ ही साथ मेंस के लिए मेंस रेजिडेंशियल प्रोग्राम आपको दिया जाएगा, निःशुल्क आवासीय सुविधा। बताइए, यानी आपसे पैसा लिया नहीं, आपको पैसा दिया जा रहा है, उसके बावजूद भी आपको दिल्ली बुला करके मेंस की तैयारी कराई जाएगी। यदि अगर आपने प्रीलिम्स क्वालिफाई किया है तो मेंस की तैयारी कराई जाएगी। दिल्ली में रहने खाने का सब खर्चा फ्री, बस आपको आना है अपने शहर से, उतना खर्चा करना है बस। ट्रेन का टिकट लीजिए, दिल्ली आइए, उसके बाद सारा खर्चा हमारा। एकदम हमारे वातावरण में यहाँ पर लाइब्रेरी आपको सारी कुछ मिलेंगी, क्लासेस मिलेंगी, डेली प्रैक्टिस टेस्ट कराया जाएगा, सब कुछ यहाँ पर निःशुल्क आवासीय सुविधा रहेगी। मेंस क्वालिफाई कीजिए, उसके बाद इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम हम आपको देंगे, ये भी बिल्कुल फ्री रहेगा, बिल्कुल फ्री, इसका भी कोई पैसा नहीं लेगा। तो ये सारी सुविधाएं आपको मिलने वाली हैं। जो यहाँ पर आपको फी दी जाती थी, आप जो फी देते थे वो 25,000 हुआ करती थी, उसको रिड्यूस करके प्रतिज्ञा प्लस बैच जो है इसमें और ज़्यादा कम कर दिया गया है। अगर आप देखोगे तो प्रतिज्ञा प्लस बैच की जो फी है, प्रतिज्ञा प्लस बैच की जो फी है जरा देखिए कितनी है, तेईस हजार नौ सौ निन्यानवे, यानी चौबीस हजार रुपए। और एक बात और बता दें, अगर आप VIRADLIVE कोड का इस्तेमाल करते हैं, अभी कीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, हमेशा हिडन डिस्काउंट्स भी आपको इसमें मिलते हैं। हो सकता है कि तेईस हजार नौ सौ निन्यानवे से भी कम प्राइस में आज, क्योंकि इकतीस तारीख है और study I Q I S Hindi great learning days जो सेल है, इसका सेल हमेशा चलाते चला रही है और तेईस हजार नौ सौ निन्यानवे आपको मिल रही है। और मैं आपको कहता हूं कि एक बार VIRADLIVE कोड लगा करके देखो, डेफिनेटली आपको इससे भी कम प्राइस में मिल जाएगा ये बैच। ना मिले तो मुझे बताना, कहां बताओगे मुझे? मुझे बताना आप यहां पर VIRAD dot Dubey. अगर आप आज इससे भी कम प्राइस में चाहते हैं तो एक तो आप तुरंत VIRADLIVE कोड लगा करके देख लीजिए, नीचे लिंक है, निश्चित तौर से इससे कम प्राइस में आपको मिल रहा होगा। ना मिल रहा हो तो मुझे कांटेक्ट करिए तुरंत VIRAD dot Dubey, ये मेरा इंस्टाग्राम है, इंस्टाग्राम पे मैसेज कर दीजिए, इंस्टाग्राम या टेलीग्राम है, टेलीग्राम पे मैसेज कर दीजिए। मैं आज एक्टिव रहूंगा क्योंकि आज लास्ट डे है। या फिर आप मुझे Virad dot Dubey at the rate study I Q I Q dot com, इस पे आप मुझे मेल कर दीजिए, अपना नंबर शेयर कर दीजिएगा, अपना कॉन्टैक्ट नंबर शेयर कर दीजिएगा, आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट जो दिलवाना है, इसके अलावा जो डिस्काउंट दिलाना वो भी मैं आपको दिलवा दूंगा। लेकिन ये सुविधा सिर्फ आज के लिए रहेगी, इकतीस अगस्त के लिए रहेगी, बस ये ध्यान रखना, इकतीस अगस्त के लिए सुविधा है। और हाँ, अगर कोई 2025 नहीं 2026-27 की तैयारी कर रहा है तो उसके लिए भी लॉन्ग टर्म बैच है, उसमें भी प्रतिज्ञा की फैसिलिटीज हैं, यानी फी रिफंड इसमें भी होगा प्रीलिम्स क्वालिफाई करने पर, एक साल की एक्सटेंडेड वैलिडिटी इसमें भी दी जाएगी। तो 2025-26 की अगर कोई तैयारी कर रहा है, माफ कीजिएगा 26-27 की अगर कोई तैयारी कर रहा है, इनफैक्ट 28 की भी तैयारी कर रहा है, तो उसके लिए ये वाला बैच है, वो फिर ये वाले बैच में ना जुड़े, ये वाले बैच में ना जुड़े।
इस वाले बैच की बजाय, प्रतिज्ञा प्लस बैच की बजाय ध्यान से एडमिशन लेते समय लॉन्ग टर्म वाले बैच में आप एडमिशन लीजिएगा। अब देखिए कैसे लेना है एडमिशन, वो भी आपको मैं दिखा देता हूं। आप वेबसाइट पे जाइए, एप्लीकेशन पे जाइए, टैब बना होगा UPSC foundation live Hindi batches, इस पर क्लिक कीजिए और ये दो बैचेज आपको यहां पर दिख जाएंगे। देखिए प्रतिज्ञा प्लस बैच जो है जिसमें पच्चीस हजार यहां तो लिखा हुआ है, सोचिए आपको आपको यहां से अगर आप देखोगे तो यहां पर ये देखिए, यहां पर ये आपको तेईस हजार नौ सौ निन्यानवे में VIRADLIVE कोड से मिलेगा, जबकि यहां पर पच्चीस हजार रुपए का है और उससे भी कम में मिल जाएगा बल्कि। तो अगर आप 2025 तैयारी कर रहे हैं तो इस पर क्लिक कीजिए, 2026-27 की तैयारी कर रहे हैं तो इस पर क्लिक कीजिए, ठीक है। तो देखिए यहां पर क्लिक करना है आपको, क्लिक करके बाय नाउ वाले ऑप्शन पे जाना है। उसके बाद यहां पर अवेलेबल ऑफर्स जो लिखे हैं इस पर क्लिक करना है, सीधे बाय नाउ पे मत चले जाना, नहीं तो बहुत महंगा प्राइस पड़ेगा, यही अट्ठाईस हजार पे करना पड़ जाएगा आपको। बाय नाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक करने से पहले फोर ऑफर अवेलेबल्स पे क्लिक कीजिए। यहां पर भी बहुत सारे ऑफर दिए हुए हैं, इस पे मत क्लिक करना, नहीं तो फिर आपको महंगा पड़ेगा। मैक्सिमम छूट आपको VIRADLIVE कोड पे ही मिलेगी। आप यहां पर VIRADLIVE कोड टाइप करो, V I R A D L I V E, और कोड टाइप करने के बाद सीधे बाय नाउ नहीं, पहले अप्लाई करिए। अप्लाई करके देख लीजिए छूट मिली कि नहीं मिली। देखिए बाईस हजार नौ सौ निन्यानवे मिल रही है, मैंने कहा ना डिस्काउंट मिल रहे हैं। अगर किसी को बाईस हजार नौ सौ निन्यानवे में ना मिल रहा हो मुझे लिख भेजना तुरंत, मैं आपको दिला दूंगा। आपके यहाँ पे तेईस हजार नौ सौ निन्यानवे लिखा हुआ है तब भी। तो ये सिर्फ आज के लिए है। अब यहाँ पे बाय नाउ कीजिए और अपनी डिटेल्स यहाँ पर फिल कीजिए, ठीक है। यहाँ पर आप इस नंबर पे हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अपनी डिटेल फिल करिए और फिल करने के बाद में कंटिन्यू कर दीजिए। कंटिन्यू आप करेंगे तो एक चीज और है, 2025 की तैयारी कर रहे हैं तो आप यहां से सीधा वैकल्पिक विषयों को चुन लीजिए। वैकल्पिक विषय में पंद्रह हजार रुपए में आपको वैकल्पिक विषय मिलते हैं, लेकिन कॉम्बो में अगर आप परचेज करोगे तो नौ हजार नौ सौ निन्यानवे यानी दस हजार रुपए में आपको मिल जाएंगे। ऑप्शन लेना ही है तो यहीं पर ले लीजिए, पांच हजार रुपए का सीधा डिस्काउंट है, ठीक है। यहां से बस आपको ऐड करना है, ऐड करके अब आप यहां से पे करने के लिए प्रोसीड कीजिए। जो भी ऑप्शंस आपके पे करने के आप उसके अकॉर्डिंग पे कर लीजिए। तो दोस्तों बगैर समय गंवाए आज ही जुड़िए हमारे इस बैच से, अपने आर्थिक बोझ, अपने आर्थिक संकट को कम कीजिए। निस्संदेह StudyIQ आपकी हमेशा हर पल सहायता करेगा। मिलते हैं आपसे बैच में, धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.